नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? यह वीडियो बिहार बोर्ड कक्षा नौ के विज्ञान विषय पर है, जिसमें हम लोग अध्ययन करने वाले हैं अध्याय आठ गति के तीसरे भाग का, जिसमें आज हम लोग इस अध्याय के अभ्यास प्रश्नों को हल करने वाले हैं। तो देखिए, यह है आपका अध्याय आठ गति यानी Motion, और इस अध्याय के पिछले दोनों वीडियोज़ में आप इसके सभी बिंदुओं को अच्छे से समझ चुके हैं और इस अध्याय के अंदर के इस टाइप के जितने भी अभ्यास प्रश्नावली थे उन सभी को आप हल भी कर चुके हैं। आज का जो हमारा वीडियो है, यानी यह जो तीसरा भाग का वीडियो है इस अध्याय का, इस अभ्यास प्रश्नावली पर है। देखिए, इस अभ्यास प्रश्नावली में आपको कुल दस प्रश्न हैं। इन दसों प्रश्नों को हम लोग एक एक करके हल करने वाले हैं, तो आप मेरे साथ अंत तक बने रहें। देखिए, आपसे अनुरोध है कि आप इन सभी प्रश्नों को खुद से हल करने का प्रयास करें और अगर आपसे नहीं हल हो तब मैं आप मेरे वीडियो का सहारा लें, इससे आप इस अध्याय को ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलते हैं पहले प्रश्न पर। देखिए, पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि एक एथलीट वृत्तीय रास्ते जिसका व्यास 200 मीटर है का एक चक्कर 40 सेकंड में लगाता है और 2 मिनट 20 सेकंड के बाद वह कितनी दूरी तय करेगा, यह आपको ज्ञात करना है, और उसका विस्थापन क्या होगा यह भी आपको ज्ञात करना है। तो चलते हैं कॉपी पर, पहले इस प्रश्न को हम समझते हैं। तो देखिए, प्रश्न में क्या कह रहा है कि एक एथलीट है यानी एक खिलाड़ी है, धावक है, जो ऐसे गोल रास्ते पर क्या कर रहा है, गोल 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 दौड़ रहा है, ठीक है। और इस गोल रास्ते का व्यास कितना है, डायमीटर 200 मीटर दिया है। व्यास का मतलब होता है इस गोल रास्ता का जो मध्य बिंदु होता है, इससे गुजरने वाला बीच का रेखा जो दोनों तरफ छूता हो वृत्त को, ठीक है। यह यहाँ से यहाँ तक यह क्या हो जाएगा, व्यास, ठीक। इसको डायमीटर भी कहते हैं, इसे शॉर्ट में डी कहते हैं। अच्छा, यहाँ से यहाँ तक का जो दूरी होता है इसको रेडियस हम कहते हैं, यानी इस केंद्र से लेकर यहाँ तक का दूरी इसको त्रिज्या भी कहते हैं, लेकिन पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक व्यास कहलाता है, आपको पता होगा, ठीक। और यहाँ से यहाँ तक कितना दूरी दिया हुआ है, 200 मीटर, ठीक है, कितना है, 200 मीटर। और यह भी दिया है कि यह जो खिलाड़ी है एक चक्कर 40 सेकंड में लगा रहा है, यानी यह खिलाड़ी यहाँ से शुरू कर रहा है तो दौड़ते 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 फिर ये वापस यहाँ पर आ रहा है, तो कितना समय ले रहा है, 40 सेकंड, ठीक है। आपको ज्ञात करना है कि 2 मिनट 20 सेकंड में वह खिलाड़ी कितना दूरी तय करेगा, गोल गोल कितना दूरी चल जाएगा। और फिर आपको यह भी ज्ञात करना है कि विस्थापन कितना होगा, यानी 2 मिनट 20 सेकंड के बाद यह खिलाड़ी जहाँ पर रहेगा वहाँ से यहाँ का न्यूनतम दूरी क्या होगा, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले तो हम देखिए परिधि निकालेंगे। परिधि को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, पेरीमीटर। देखिए यहाँ से लेकर पूरे यहाँ तक का जो लंबाई होगा इसको हम क्या कहते हैं, परिधि कहते हैं। और इसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर, यानी दो गुने पाई गुने आर यानी रेडियस, ठीक। इसको आप पाई डी भी कर सकते हैं, यानी पाई गुने डायमीटर यानी व्यास, ठीक है। और व्यास कितना दिया है, 200 मीटर, ठीक। तो 200 पाई हो जाएगा, 200 पाई मीटर क्या हो जाएगा, यहाँ से लेकर पूरा फिर यहाँ तक का दूरी, यानी इसका परिधि, ठीक है।
तो इस तरह से देखिए, एक चक्कर जो 40 सेकंड में लग रहा है वह 200 पाई मीटर जा रहा है कितना सेकंड में, 40 सेकंड, 40 सेकंड में, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक क्या हुआ, एक चक्कर हुआ, यानी यहाँ से यहाँ तक एक परिधि हुआ जो कितना है 200 पाई है मीटर, ठीक। और इतना दूरी तय करने में कितना समय लग रहा है, 40 सेकंड लग रहा है। तो अब हम यहाँ से चाल निकाल सकते हैं। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, ठीक है, आप तो पढ़े ही हैं। और दूरी कितना है, 200 पाई, ठीक, और समय कितना ले रहा है एक चक्कर में, 40 सेकेंड, तो 40 कर देंगे, बराबर कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ से 40 कट जाएगा 5 मरतबे, ठीक है, यह हो जाएगा 5 पाई, यह हो जाएगा चाल यानी मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। यानी यह जो धावक खिलाड़ी जो दौड़ रहा है इसका चाल कितना हो जाएगा, स्पीड हो जाएगा 5 पाई मीटर प्रति सेकेंड। देखिए पाई का मान होता है बाईस बटा सात, इसको अभी हम लिए नहीं है, ऐसे ही रहने दिए हैं क्योंकि बाद में इसका हमको उपयोग होने वाला है। अब देखिए, अब आपको पहले में क्या निकालना है कि दो मिनट बीस सेकेंड में तय दूरी, यानी दो मिनट बीस सेकेंड में यह खिलाड़ी कितना दूर दौड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या निकालेंगे, हम दूरी निकालेंगे। दूरी बराबर क्या क्या होता है, चाल गुने समय। चाल क्या है, देखिए पाँच पाई, ठीक है, गुने समय कितना है, देखिए दो मिनट बीस सेकेंड। तो देखिए दो मिनट बीस सेकेंड है तो इसको हम पूरा को क्या करेंगे, सेकेंड में ले लेंगे, ठीक है। तो दो मिनट बराबर कितना हो जाएगा, एक छः दूना बारह, एक सौ बीस, एक सौ बीस सेकेंड और बीस सेकेंड, एक सौ चालीस सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। दो मिनट बीस सेकेंड बराबर एक सौ चालीस सेकेंड हो जाएगा सेकेंड, ठीक है। इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे, पाँच पाई है तो पाँच गुने बाईस बटा सात हो जाएगा, पाई का मान बाईस बटा सात होता है, गुने एक सौ चालीस, ठीक। देखिए सात दूना चौदह, यह बीस मरतबे कट गया, ठीक है। यह बराबर कितना हो जाएगा, बाईस सौ मीटर हो जाएगा, ठीक है। तो आपका दूरी कितना हो गया, बाईस सौ मीटर। अब आपको ज्ञात करना है विस्थापन, ठीक है। यानी यह जो खिलाड़ी है यह बाईस सौ मीटर दो मिनट बीस सेकंड में कितना दूर जा रहा है, बाईस सौ मीटर, यानी यहाँ से कुल बाईस सौ मीटर जा रहा है। तो अब आपको यह ज्ञात करना है कि यह बाईस सौ मीटर में कितना चक्कर लगाएगा, ठीक। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो देखिए एक चक्कर में दो सौ पाई लग रहा है, ठीक। तो पूरे बाईस सौ मीटर में कितना चक्कर लगेगा, तो हम क्या करेंगे, बाईस सौ में दो सौ पाई से भाग दे देंगे, ठीक है। कुल चक्कर बराबर हो जाएगा बाईस सौ बटा दो सौ पाई, ठीक। देखिए यह दो शून्य से दो शून्य कट गया, दो से ग्यारह मतलब कट गया, अब ग्यारह बटा पाई हो गया, यानी ग्यारह गुने, देखिए यह पाई का मतलब होता है बाईस बटा सात, और यह गुना के उधर जाएगा तो यह हो जाएगा सात बटा बाईस, ठीक है। पाई का मतलब बाईस बटा सात होता है, और यह चूँकि बटा के नीचे है इसको हम उधर गुना करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, सात बटा बाईस हो जाएगा, ग्यारह दूना बाईस, ठीक, सात भागा दो कितना हो जाएगा, तीन दशमलव पाँच। तो देखिए यह जो खिलाड़ी है यह बाईस सौ मीटर जाने में कुल कितना चक्कर लगाएगा, साढ़े तीन चक्कर लगाएगा, ठीक। यानी एक चक्कर लगाएगा, दो चक्कर, तीन चक्कर, और फिर साढ़े तीन, यानी यहाँ से लेकर फिर यहाँ तक आके रुक जाएगा, ठीक। तो साढ़े तीन चक्कर में यह खिलाड़ी यहाँ से तीन चक्कर लगाते हुए फिर कहाँ रुकेगा, यहाँ पे रुकेगा। अच्छा, आपको पता है कि विस्थापन बराबर क्या होता है, जहाँ से वह शुरू करता है और जहाँ ख़त्म करता है उसके बीच का न्यूनतम दूरी। तो यहाँ से शुरू कर रहा है और यहाँ पे ख़त्म कर रहा है, तो यहाँ से यहाँ तक के बीच का न्यूनतम दूरी क्या होगा, यही होगा 200 मीटर, ठीक है।
यही व्यास जो है यही ना होगा 200 मीटर, ठीक। तो साढ़े तीन चक्कर में कितना विस्थापन करेगा, तो यह साढ़े तीन चक्कर में विस्थापन करेगा 200 मीटर, ठीक है। तो आशा है आपको समझ में आ गया हो गया। दो मिनट बीस सेकंड में यह कितना दूरी तय करेगा, बाईस सौ मीटर, और विस्थापन से कितना होगा, तो 200 मीटर, ठीक है। ऐसे ही हम इसको हल करेंगे। अब देखिए अगला प्रश्न है दो नंबर, 300 मीटर सीधे रास्ते पर जोसेफ जॉगिंग करता हुआ यानी दौड़ता हुआ दो मिनट 50 सेकेंड में एक सिरे से ए से दूसरे सिरे बी पर पहुंचता है और घूमकर एक मिनट में 100 मीटर पीछे बिंदु सी पर पहुंच जाता है। जोसेफ की औसत चाल और औसत वेग क्या होंगे, आपको ज्ञात करना है। दो, दो प्रश्न में दिया है, यानी ए से बी तक आपको औसत चाल और औसत वेग निकालना है, फिर सीधा ए से सी तक आपको औसत चाल और औसत वेग निकालना है। तो हम समझते हैं प्रश्न में पहले कह क्या रहा है। तो देखिए आपके प्रश्न में कह रहा है कि एक रास्ता है जिसका लंबाई कितना है 200 मीटर, ए से बी तक एक रास्ता है, ठीक है, जिसका लंबाई कितना है, ये 200 नहीं 300 मीटर दिया हुआ है, ठीक। अच्छा, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जोसेफ को कितना समय लग रहा है, दो मिनट पचास सेकेंड यानी 170 सेकेंड लग रहा है, ठीक। फिर उसके बाद कह रहा है कि ए से बी तक पहुँचने के बाद यह जोसेफ फिर पीछे घूम जा रहा है, ठीक, और पीछे फिर दौड़ता हुआ यहाँ इस बिंदु सी पर आ जा रहा है, ठीक है, कहाँ जा रहा है, बिंदु सी पर। और यहाँ से यहाँ तक का जो लंबाई है वह कितना है, बी से सी तक का लंबाई है 100 मीटर। और फिर यहाँ से वापस इसको यहाँ आने में लग रहा है एक मिनट यानी 60 सेकेंड। प्रश्न में ही कह रहा है। अब आपको ज्ञात करने के लिए कह रहा है कि ए से बी तक का यानी यहाँ से यहाँ तक जो पहुँचा है यहाँ तक का औसत चाल और औसत वेग ज्ञात करें। फिर कह रहा है कि ए से सी तक यानी ए से लेके बी से चलता हुआ फिर वापस सी तक पहुँचा है तो यहाँ तक का औसत चाल और औसत वेग क्या होगा। तो सबसे पहले हम इसको ज्ञात करते हैं। देखिए ए से बी तक जाने में इसको औसत चाल निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चाल बराबर कुल दूरी बटा कुल समय होता है। देखिए कुल दूरी हो जाएगा 300 मीटर, ठीक, और कुल समय हो जाएगा 170 सेकेंड ए से बी तक जाने में, ठीक। अब देखिए एक सोना से एक सोना कट जाएगा, तीस बटा सत्रह हो जाएगा। जब आप इसको भाग देंगे तो यह आएगा लगभग एक दशमलव सात छः मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। तो ए से बी तक का औसत चाल क्या हो जाएगा इतना। अब आपको कह रहा है औसत वेग, ठीक, तो औसत वेग बराबर होता है कुल विस्थापन बटा समय। क्या होता है, विस्थापन बटा समय। तो देखिए ए से बी तक जाने में जितना लंबाई होगा, दूरी होगा, उतना ही विस्थापन भी होगा, ठीक है। तो इसका विस्थापन भी 300 मीटर ही होगा और समय भी इतना ही होगा, तो इसका औसत वेग भी कितना हो जाएगा, एक दशमलव सात छः मीटर प्रति सेकेंड ही होगा, ठीक है। क्योंकि जितना विस्थापन है, दूरी है, उतना ही विस्थापन है, जितना इसमें कुल समय है उतना ही इसमें भी कुल समय लगेगा। अब हम चलते हैं ए से सी तक, यानी यह धावक जोसेफ यहाँ से दौड़ता हुआ फिर वापस घूम के यहाँ तक आ रहा है, यहाँ कुल कुल का हमको चाल निकालना है, ठीक। तो चाल बराबर क्या होगा, कुल दूरी बटा कुल समय, ठीक। कुल दूरी जो है वह कितना होगा, ए से बी तक आने में लगा 300 मीटर, ठीक, फिर बी से वापस सी तक आने में 100 मीटर, तो कुल दूरी हो जाएगा 300 प्लस 100, यानी यह हो जाएगा 400 मीटर बटा कुल समय। देखिए यहाँ से यहाँ तक आने में लगा है 170 सेकेंड, फिर बी से सी तक आने में लगा है एक मिनट यानी 60 सेकेंड, तो एक सौ सत्तर में 60 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा कुल दो सौ तीस सेकेंड, ठीक है। आप इसमें भाग देंगे तो चालीस बटा तेईस आएगा, ठीक, चालीस बटा तेईस यह होगा लगभग एक दशमलव सात तीन मीटर प्रति सेकेंड के आसपास, ठीक है। अब हमको निकालना है औसत वेग। औसत वेग बराबर क्या होता है, विस्थापन बटा समय, ठीक। तो देखिए यहाँ से लेकर सी तक आने में विस्थापन क्या होगा, देखिए यह जो लड़का है धावक है, यह तो दौड़ते हुए बी से लेकर यहाँ तक आया है, ठीक, लेकिन इसका विस्थापन जो होगा वह जहाँ से शुरू किया है और जहाँ ख़त्म हुआ है उसके बीच का न्यूनतम दूरी, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक के बीच का दूरी होगा, ठीक। तो यहाँ से यहाँ तक 300 मीटर है और यहाँ से यहाँ तक 100 मीटर है, तो जाहिर सी बात है यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, 200 मीटर होगा, ठीक। तो इसका विस्थापन क्या हो जाएगा, 200 मीटर। अच्छा, बटा समय कितना लग रहा है, तो समय कुल यहाँ से यहाँ तक आने में, फिर यहाँ से यहाँ तक आने में कुल समय लग रहा है 230 सेकेंड, तो 230 सेकेंड कर देंगे, ठीक। अब देखिए 200 मीटर बटा 230 सेकेंड, या शून्य से शून्य कट जाएगा, यानी बीस बटा तेईस, यह हो जाएगा लगभग जीरो दशमलव आठ छः मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। तो पहले प्रश्न ए का चाल और वेग दोनों एक समान होगा, ठीक है, और दूसरे प्रश्न ए से सी तक का चाल हो जाएगा आपको एक दशमलव सात तीन मीटर प्रति सेकेंड और वेग हो जाएगा जीरो दशमलव आठ छः मीटर प्रति सेकेंड। आशा आपको समझ में आ गया होगा। देखिए इस प्रश्न में आपको हम एक चीज़ कहना चाहेंगे, इसका जो आंसर है देखिए अध्याय आठ का, यह आपको मिल नहीं रहा है, ठीक। यह इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि आपके प्रश्न में जो देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए दो मिनट पचास सेकेंड है, ठीक है। हम भी बहुत प्रयास किए हैं कि मेरा आंसर कहाँ गड़बड़ा रहा है, ठीक। तो फिर हम इंग्लिश वाला जो इसका वर्जन है उसमें देखे हैं एन सी ई आर टी का, तो उसमें दो मिनट तीस सेकेंड ही दिया हुआ है, ठीक। तो यह गलती हो तब या आंसर गलती हो तब, अगर आप देखिए दो मिनट तीस सेकेंड लेंगे तो आपका आंसर वो सही आएगा, ठीक है। लेकिन चूंकि यहाँ दो मिनट पचास सेकेंड दिया है तो हम इसलिए हम क्या किए हैं, दो मिनट पचास सेकेंड लेके ही हम बनाए हैं, ठीक है। आशा आपको समझ में आ गया होगा। हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। देखिए अगला प्रश्न है तीन नंबर, अब्दुल गाड़ी से स्कूल जाने के क्रम में औसत चाल को 20 किलोमीटर प्रति घंटा पाता है और उसी रास्ते से वापस लौटते समय भीड़ कम है तो उस गाड़ी का औसत चाल 40 किलोमीटर प्रति घंटा है। अब्दुल की इस पूरी यात्रा को, पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल क्या है आपको ज्ञात करना है। तो चलते हैं देखते हैं कैसे ज्ञात होगा। सबसे पहले आप प्रश्न को बढ़िया समझिए। अब्दुल घर से चलता है तो स्कूल जाते समय औसत चाल कितना रहता है, जाने में चाल है 20 किलोमीटर प्रति घंटा। फिर स्कूल से वापस घर आता है तो लौटने में चाल कितना है, 40 किलोमीटर प्रति घंटा। आपको ज्ञात क्या करना है, पूरी यात्रा में औसत चाल यानी जाने और वापस आने में कुल औसत चाल क्या है, यही आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक का जो दूरी है, घर से स्कूल का दूरी है, उसको हम मान लेंगे कितना, एक्स किलोमीटर, ठीक है।
घर से स्कूल तक का दूरी कितना मान लिए हम, एक्स किलोमीटर। अब देखिए हम जाने के समय में भी हम समय निकाल लेंगे और वापस लौटते समय में कितना समय लग रहा है उसको भी निकाल लेंगे, ठीक है। तो देखिए जाने के समय में चाल कितना है, 20 किलोमीटर प्रति घंटा, तो समय बराबर क्या होगा, दूरी बटा चाल, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का दूरी हम एक्स मान लिए हैं तो एक्स बटा हो जाएगा चाल कितना, 20, ठीक है, यह समय हो गया, ठीक, घंटा। अच्छा, वापस लौटते समय समय लौटते समय में कितना समय लगेगा, तो देखिए दूरी बटा चाल बराबर दूरी कितना है, तो देखिए यहाँ से यहाँ तक एक्स है तो वापस लौटने में भी दूरी कितना होगा, एक्स ही होगा, ठीक। एक्स बटा चाल कितना हो जाएगा, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो चालीस हो जाएगा। तो समय कितना हो गया, चालीस घंटा। तो जाते जाने समय में उसको कितना लग रहा है, एक्स बटा बीस घंटा, और लौटते समय में कितना लग रहा है, एक्स बटा चालीस घंटा। तो पूरी यात्रा में कुल औसत चाल बराबर क्या होगा, पूरी कुल दूरी बटा कुल समय। देखिए कुल दूरी कितना होगा, यहाँ से यहाँ तक जाने में एक्स, फिर यहाँ से यहाँ तक जाने में एक्स, यानी एक्स प्लस एक्स बटा कुल समय कितना लगा, देखिए जाने में लगा एक्स बटा बीस घंटा, ठीक है, प्लस वापस लौटने में कितना लगा, एक्स बटा चालीस घंटा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स प्लस एक्स हो जाएगा दो एक्स बटा इस दोनों को जब आप जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा चालीस और दो एक्स और एक तीन एक्स, बटा पर का जोड़ा अगर जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा तीन एक्स बटा चालीस, ठीक है। अब देखिए किसी भी संख्या के बटा में अगर बटा हो तो क्या होता है आपको तो पता ही है, यह हो जाएगा दो एक्स गुने यह चालीस ऊपर हो जाएगा और तीन एक्स नीचा हो जाएगा, यानी चालीस बटा तीन एक्स हो जाएगा, ठीक। एक्स से एक्स कट गया, कितना हो जाएगा, चालीस दूना अस्सी बटा तीन बराबर हो जाएगा छब्बीस दशमलव छः किलोमीटर प्रति घंटा आपका पूरी यात्रा में कुल औसत चाल होगा, ठीक है, कितना, छब्बीस दशमलव छः किलोमीटर प्रति घंटा। तो आशा है आपको समझ में आ गया होगा इस प्रश्न को हम कैसे बनाएंगे। तो देखिए इस इस तीसरे नंबर प्रश्न में भी थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, क्योंकि इसका जो आंसर है उसमें दिया हुआ है चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक। तो देखिए आप दूसरे बुक में यहाँ चालीस किलोमीटर प्रति घंटा है या चालीस नहीं तीस है, ठीक है, लेकिन आप अगर चालीस लेकर बनाएंगे चालीस किलोमीटर प्रति घंटा तो आपको देखिए आंसर जो है यह छब्बीस दशमलव छः किलोमीटर प्रति घंटा ही आएगा, ठीक। लेकिन देखिए किसी किसी बुक में यह चालीस किलोमीटर प्रति घंटा नहीं है, तीस किलोमीटर प्रति घंटा है। अगर तीस किलोमीटर प्रति घंटा लेंगे तो आपका आंसर चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा आएगा, जो आपके बुक में दिया है वो सही होगा, ठीक। लेकिन अगर आपके भी किताब में यही प्रश्न है सेम टू सेम, ठीक, तो आपका प्रश्न ये आपका हल यही होगा, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है चार नंबर, कोई मोटर बोट झील में विराम अवस्था से सरल रेखीय पथ पर तीन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर की नियत त्वरण से आठ सेकेंड तक चलती है। इस समय अंतराल में मोटर बोट कितनी दूरी तय करती है, यह आपको दूरी यानी डिस्टेंस ज्ञात करना है।
तो सबसे पहले देखिए, चूंकि वह मोटर बोट है वह विराम अवस्था से शुरू हो रहा है तो उसका प्रारंभिक वेग क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक। उसका नियत त्वरण कितना दिया हुआ है, तीन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक। और समय कितना ले रहा है, तो आठ सेकेंड ले रहा है, ठीक। आपको क्या ज्ञात करना है, दूरी, ठीक है। और दूरी ज्ञात करने का सूत्र आपको पता है, एस बराबर U T plus half A T square, ठीक है। यहाँ देखिए यू शून्य है, टी कितना है, आठ सेकेंड है, प्लस हाफ है तो हाफ, एक तीन है तो तीन, और टी स्क्वायर यानी आठ का स्क्वायर, ठीक है। यह कितना हो जाएगा, यह दोनों शून्य का शून्य हो जाएगा, यह खत्म हो जाएगा, आठ में शून्य से शून्य, क्या हो जाएगा आपका एक बटा दो गुने तीन गुने आठ का स्क्वायर क्या हो जाएगा, आठ अठे चौंसठ, ठीक। दो से यह बत्तीस मरतबे कट जाएगा और बत्तीस तिहाई कितना हो जाएगा, छियानवे, तो छियानवे मीटर दूरी आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो दूरी जो आपको ज्ञात करना है वह कितना हो जाएगा, छियानवे मीटर। आशा आपको समझ में आ गया होगा, एकदम हल्का प्रश्न था यह। इसमें कौन सूत्र से बनेगा, तो एस बराबर U T plus half A T square से, ठीक है। चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। अब देखिए अगला प्रश्न है पाँच नंबर, यह बहुत लंबा प्रश्न है, इसको हम आसान भाषा में समझ लेते हैं। देखिए इसमें दो गाड़ी चल रहा है, ठीक है। पहला गाड़ी बावन किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चल रहा है, ठीक, और यह ड्राइवर जब ब्रेक लगाता है, ठीक है, तो पाँच सेकेंड में यह गाड़ी क्या हो रहा है, रुक जा रहा है, ठीक। ठीक उसी तरह दूसरा गाड़ी उसी के बगल में चल रहा है, उसका स्पीड कितना है, तीस किलोमीटर प्रति घंटा, और इस गाड़ी में जब ब्रेक लगता है तो यह गाड़ी दस सेकेंड में रुक जाता है, ठीक। अब आपको क्या करना है कि एक ही ग्राफ पेपर पर दोनों कारों के लिए चाल समय ग्राफ आलेखित करना है और ब्रेक लगाने के बाद कौन सा गाड़ी अधिक दूरी तक तय करेगा यह भी आपको ज्ञात करना है। तो चलते हैं कॉपी पर। तो देखिए हम पहले से ही तैयारी कर लिए हैं ताकि बताने में ज़्यादा समय हमको नहीं लगे। आपको एक ग्राफ पेपर लेना है जिसमें चाल समय ग्राफ आपको बनाना है, ठीक है। तो हम चाल समय ग्राफ बना लिए हैं, ठीक। देखिए प्रश्न में क्या कह रहा है कि पहला कार जो है वह कितना के स्पीड से चल रहा है, बावन किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से चल रहा है, ठीक। तो देखिए किलोमीटर प्रति घंटा जो है आप इसको मीटर प्रति सेकंड में बदल लेना है, तो पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे तो आपको आ जाएगा चौदह दशमलव चार मीटर प्रति सेकेंड, ठीक। और चूँकि यह कार पाँच सेकेंड में रुक जा रहा है तो इसका अंतिम चाल कितना हो जाएगा, शून्य, और समय कितना हो जाएगा, पाँच सेकेंड, ठीक है। दूसरा कार जो है वह प्रारंभिक चाल इसका कितना है, तीस किलोमीटर प्रति घंटा, इसको हम मीटर सेकेंड में बदल लेंगे प्रति सेकंड में, ठीक है। तो इसका चाल कितना हो जाएगा, आठ दशमलव तीन मीटर प्रति सेकंड, और इसका अंतिम चाल जो भी है वह शून्य हो जाएगा क्योंकि यह दस सेकंड में क्या हो जा रहा है, ब्रेक लगाने पर रुक जा रहा है, ठीक। आपको ज्ञात करना है प्रथम कार द्वारा तय दूरी, दूसरा कार द्वारा तय दूरी, ठीक। साथ ही साथ इस दोनों का आपको इसमें ग्राफ भी बनाना है। तो सबसे पहले हम पहला कार का ग्राफ बनाते हैं। देखिए इसका प्रारंभिक चाल कितना है, चौदह दशमलव चार मीटर प्रति सेकंड। देखिए इसमें हम ग्राफ में देखते हैं ये चाल, यह चाल है और यह हमारा समय है, ठीक। तो चाल चौदह दशमलव चार है तो हम देखते हैं चौदह दशमलव चार कहाँ आएगा। तो देखिए बारह तेरह चौदह यहाँ पे है और चौदह दशमलव चार देखिए लगभग यहाँ पर आएगा, आधा से थोड़ा सा नीचे, ठीक है, यहाँ पे आएगा।
अच्छा, समय कितना है? पाँच सेकेंड, तो पाँच सेकेंड कहाँ आएगा? देखिए यहाँ पे है पाँच सेकेंड। अब हमको करना कुछ नहीं है, इसको और इस बिंदु को मिला देंगे, ठीक, तो यह क्या हो जाएगा? प्रथम कार का ग्राफ हो जाएगा। तो हम क्या किए, इसको मिला दिए, यह क्या हो गया हमारा प्रथम कार का, कार का ग्राफ। अब देखिए दूसरा कार का हम ग्राफ निकालेंगे। देखिए इसका प्रारंभिक चाल कितना है, तीस किलोमीटर प्रति घंटा, इसको मीटर में बदल दिए हैं, मीटर प्रति सेकंड में आठ दशमलव तीन। देखिए आठ दशमलव तीन कहाँ आएगा? देखिए यहाँ पे आठ है और लगभग यहीं पे आएगा आठ दशमलव तीन, ठीक है। और यह कितना देर में रुक रहा है समय? दस सेकंड में। समय दस सेकंड कहाँ है? यहाँ पे है। फिर हम क्या करेंगे, इस दोनों बिंदु को मिला देंगे। तो देखिए इसको मिला देने से यह कौन सा ग्राफ हो गया, यह दूसरे कार का ग्राफ हो गया। आशा आपको समझ में आ गया होगा। देखिए दोनों कार कार का जो ग्राफ है हम यहाँ पे बना दिए, दर्शा दिए। अब आपको देखिए ज्ञात करना है प्रथम कार द्वारा तय दूरी। तो प्रथम कार का ग्राफ यह है और इसके दूरी के बारे में आप पीछे पढ़ चुके हैं कि इसके अंदर का क्षेत्रफल अगर हम ज्ञात कर लेते हैं तो यह क्या निकल जाता है, इसका पूरा दूरी निकल जाता है, ठीक है। तो देखिए इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करना होगा, एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई। देखिए यह एक त्रिभुज है, ठीक है, तो एक बटा दो, ठीक है, एक बटा दो हो जाएगा। आधार कितना है, देखिए इसका आधार हो जाएगा पाँच, यहाँ से यहाँ तक पाँच है, गुने ऊंचाई कितना है, तो देखिए इसका ऊंचाई यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा, यानी चौदह दशमलव तीन हो जाएगा, ठीक है। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे, यानी एक बटा दो गुने पाँच गुने जब चौदह दशमलव तीन करेंगे, देखिए यहाँ चौदह दशमलव तीन है, चौदह दशमलव चार है, ठीक है, मिस्टेक हो गया है। तो यह आपको कितना आएगा, यह आ जाएगा आपको छत्तीस मीटर आ जाएगा, ठीक है। तो प्रथम कार द्वारा तय दूरी कितना हो जाएगा, छत्तीस मीटर। ठीक उसी प्रकार दूसरा कार द्वारा तय दूरी हम क्या करेंगे, ये दूसरे कार का ग्राफ का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, ठीक है। इसका आधार कितना हो जाएगा, दस, यानी इसका भी वही होगा एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई, तो आधार कितना हो जाएगा दस गुने ऊंचाई कितना होगा इसका आठ दशमलव तीन है, ठीक है, तो आठ दशमलव तीन हो जाएगा। जब आप इसको गुना करेंगे तो दो पच्चीस दस कट जाएगा, पाँच गुने आठ दशमलव तीन कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा इकतालीस दशमलव पाँच मीटर, ठीक। तो प्रथम कार कितना दूरी तय कर रहा है, छत्तीस मीटर, दूसरा कार कितना दूरी तय कर रहा है, इकतालीस मीटर। आपको क्या ज्ञात करना था कि कौन सी कार सबसे अधिक दूरी तय करेगी, तो दूसरा कार अधिक दूरी तय करेगी कितना, इकतालीस दशमलव पाँच मीटर, ठीक है। यह दूसरा कार का जो ग्राफ है यही सबसे ज़्यादा दूरी तय करेगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा दूसरा कार। आशा है आपको समझ में आ गया होगा यह प्रश्न, एकदम हल्का प्रश्न था, अगर आप इसको समझ ले अच्छे से तो ठीक है, नहीं तो नहीं समझेंगे तो यह भारी लगेगा, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। हम चलते हैं अगले प्रश्न पर, छः नंबर। देखिए चित्र आठ दशमलव एक एक में, यानी इस चित्र में तीन वस्तुओं ए, बी और सी के दूरी समय ग्राफ प्रदर्शित किए गए हैं, ठीक है। देखिए यह ए का, मान लीजिए कोई गाड़ी ए है, ठीक, यह जो गाड़ी है जीरो से स्टार्ट हो रहा है, यह कोई गाड़ी बी है, और यह बीच वाला जो गाड़ी है यह सी गाड़ी है, ठीक। तीनों गाड़ी क्या हो रहा है, चल रहा है, तीनों का ग्राफ दर्शाया हुआ है। ग्राफ का अध्ययन करके निम्न प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। ए में कह रहा है कि तीनों में से कौन सबसे तीव्र गति से गतिमान है, या यानी तीनों में से कौन सबसे ज़्यादा स्पीड से चल रहा है।
तो देखिए चूंकि यह जो ग्राफ है, देखिए इसका ढाल सबसे ज़्यादा है, ठीक है, यानी यह देखिए ऊंचाई की तरफ भाग रहा है, ठीक, तो सबसे ज़्यादा स्पीड किसका होगा, इसी का होगा। यह कौन सा है, यह गाड़ी बी है, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा तीव्र गति किसका होगा, इस बी का होगा, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि क्या ये तीनों किसी भी समय सड़क के एक ही बिंदु पर होंगे? तो जी नहीं, यह तीनों तीनों गाड़ी एक ही समय सड़क के एक बिंदु पर कभी नहीं होगा, ठीक, क्योंकि यह तीनों एक रेखा पर नहीं मिल रहा है। यह देखिए दोनों यहाँ पे मिल गया और यह दोनों यहाँ पे मिल रहा है, ठीक, कहने का मतलब यह तीनों एक जगह कभी नहीं मिलेगा अगर इसी रफ्तार से चलता रहा तो, ठीक है। तो इसका आंसर होगा नहीं, ठीक है, इसका आंसर होगा बी। अब देखिए इसी में अगला प्रश्न है सी नंबर, इसमें पूछ रहा है कि जिस समय बी ए से गुजरती है उस समय तक सी कितनी दूरी तय कर लेती है। तो देखिए बी ए से कब गुजर रहा है, तो देखिए यह है बी और यह है ए, और यह बी और ए दोनों कहाँ गुजर रहा है, देखिए यहाँ पर। तो जिस समय यह दोनों एक दूसरे से गुजर रहा है, यानी यहाँ पर सी कहाँ है, तो जब यह दोनों यहाँ से गुजर रहा है तो देखिए सी जो है यहाँ पे है, ठीक है, ध्यान से आप मेरे कलम के बिंदु को देखिएगा, सी कहाँ है उस समय यहाँ पे है, और ठीक इसके सामने देखिए दूरी कितना दिया हुआ है, तो आठ किलोमीटर, ठीक। तो जिस समय बी और ए गुजर रहा है एक दूसरे से उस समय सी कहाँ है, आठ किलोमीटर पर है, ठीक है, यानी आठ किलोमीटर का दूरी तय कर लिया है, ठीक। ठीक इसी प्रकार देखिए अगला प्रश्न है डी, जिस समय बी सी से गुजरती है उस समय तक वह कितनी दूरी तय कर लेती है। तो देखिए जिस समय यह बी है, ठीक, और यह सी है, तो जब बी और बी और सी कहाँ पे गुजर रहा है, देखिए यहीं पे गुजर रहा है, ठीक। तो जिस समय बी और सी एक दूसरे से गुजर रहा है उस समय इसका दूरी कितना है, देखिए यहाँ पे है, ठीक। तो यहाँ पे चार है, तो यहाँ से आगे बढ़िएगा तो यह लगभग पाँच के आसपास है, ठीक है। तो डी नंबर का उत्तर क्या होगा, लगभग पाँच किलोमीटर, ठीक है। आशा आपको समझ में आ गया होगा। हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। देखिए अगला प्रश्न सात नंबर कि 20 मीटर की ऊंचाई से एक गेंद को गिराया जा रहा है नीचे, यदि उसका वेग 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के एक समान त्वरण की दर से बढ़ता है तो वह किस वेग से धारातल से टकराएगी, कितने समय पश्चात वह धारातल धारातल से टकराएगी, ठीक है। यानी आपको उस गेंद का अंतिम वेग धरती में टकराने से पहले और धरती पर आने में उसको कितना समय लगा, यह दोनों ज्ञात करना है। तो चलते हैं कॉपी पर। तो देखिए प्रश्न को आप समझ लीजिए, यह गेंद है, इसको नीचे गिराया जा रहा है, ठीक। तो जाहिर सी बात है जब नीचे से ऊपर से नीचे गिराया जा रहा है तो इसका दूरी कितना, ऊंचाई कितना है 20 मीटर, तो इसका दूरी कितना हो जाएगा 20 मीटर हो जाएगा, दूरी यानी एस 20 मीटर। इसका त्वरण कितने त्वरण से गिराया जा रहा है, ए हो जाएगा 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की दर से गिराया जा रहा है इसको नीचे, त्वरण इसका 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, आपके किताब में है। प्रारंभिक वेग u बराबर कितना हो जाएगा शून्य, क्योंकि चूंकि यहाँ से गेंद को गिराया जा रहा है तो यहाँ पे गेंद का वेग शून्य होगा, ठीक है, और धीरे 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 क्या होगा, नीचे बढ़ते जाएगा और यहाँ धरती से टकराएगा। आपको यही निकालना है कि यह धरती से टकराने से पहले इस गेंद का वेग कितना था, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक गेंद को आने में कितना समय लगा, ठीक है, यही दोनों आपको ज्ञात करना है।
तो आपको एक सूत्र पता है, एस बराबर क्या होता है, U T plus half A T square, ठीक है। यहाँ से आप समय निकाल सकते हैं, एस बराबर दूरी, तो एस बराबर U T plus half A T square बराबर कितना हो जाएगा, बीस मीटर, ठीक है। तो देखिए यू टी, यू कितना है, शून्य है, और टी हमको नहीं पता है, टी को टी रहने देते हैं, plus half A T square यानी हाफ इंटू देखिए एट कितना है, दस मीटर प्रति सेकंड, तो दस रहने देते हैं, और टी है नहीं पता है तो टी स्क्वायर रहने देते हैं, बराबर बीस, ठीक है। देखिए यहाँ से शून्य इंटू टी क्या हो जाएगा, यह पूरा का पूरा शून्य हो जाएगा, ठीक, दो पचे दस, ठीक, टी स्क्वायर बराबर देखिए यह पाँच इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, बीस बटा पाँच हो जाएगा, ठीक है, पाँच चौका बीस, यानी टी स्क्वायर बराबर हो जाएगा चार, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ से टी बराबर क्या हो जाएगा, चार का अंडर रूट, टी स्क्वायर बारह बराबर चार, तो टी बराबर चार का अंडर रूट, ठीक। आप यहाँ से देखिए टी बराबर कितना हो जाएगा, रूट चार का वैल्यू होता है दो, तो यहाँ से आपको समय तो पता चल गया, समय कितना लगा, दो सेकेंड, ठीक है। तो समय आपको निकल गया कितना, दो सेकेंड। अब आपको ज्ञात करना है अंतिम वेग यानी भी, तो आपको एक सूत्र पता है, भी बराबर होता है u plus A T, ठीक है। तो आप यहाँ से अंतिम वेग ज्ञात कर सकते हैं, u कितना है शून्य, ए कितना है दस, टी कितना है दो सेकेंड निकल गया, ठीक है। तो देखिए दस दूना बीस, या क्या हो जाएगा बीस मीटर प्रति सेकेंड, ठीक। तो भी यानी अंतिम वेग बराबर कितना हो गया बीस मीटर प्रति सेकेंड, और समय कितना हो गया दो सेकेंड। तो इस तरह से आपने इस दोनों का आंसर ज्ञात कर लिया एकदम आसानी से। एकदम आसान प्रश्न था। हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। देखिए अगला प्रश्न है आठ नंबर, इसमें कह रहा है कि किसी कार का चाल समय ग्राफ चित्र आठ दशमलव एक दो में दर्शाया गया है। देखिए इस चित्र में, इस ग्राफ में क्या दर्शाया गया है, किसी कार का चाल और समय ग्राफ। एक्स अक्ष समय है और वाई अक्ष चाल है मीटर प्रति सेकंड में, और समय है सेकंड में। पहले प्रश्न में पूछ रहा है ए में कि पहले चार सेकंड में कार की कार कितनी दूरी तय करती है। पहला चार सेकंड यानी पहला चार सेकंड यहाँ तक है, तो देखिए यहाँ पे कार यहाँ तक, यहाँ, यहाँ तक आया है, ठीक है, यहाँ तक आया है चार सेकंड में यहाँ तक। इस अवधि में कार द्वारा तय की गई दूरी को ग्राफ में छायांकित क्षेत्र द्वारा दर्शाइए। आपको तो पता ही है कि दूरी जो है हम ग्राफ के द्वारा जितना एरिया घेरता है उसको हम क्या करते हैं, दूरी निकाल लेते हैं। तो देखिए कहने का मतलब चार सेकेंड में यह जो घिरा हुआ क्षेत्र है यह क्या कर रहा है, यह दर्शा रहा है कि इस अवधि में कार द्वारा तय की गई दूरी को ग्राफ में छायांकित क्षेत्र में दर्शाइए। तो इस अवधि में यह जो कार है यह इतना दूरी तय करेगा। अब यह जो दूरी है इसको आप कैसे ज्ञात कीजिएगा, तो आपको तो पता ही है कि इसका क्षेत्रफल निकाल देंगे तो इसका दूरी ज्ञात हो जाएगा। अब देखिए अगर आप इसको त्रिभुज अगर एक मान ले, ठीक है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई होता है।
ठीक है, तो एक बटा दो गुने इसका आधार कितना हो जाएगा चार, इसका ऊंचाई यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा, देखिए यह छः पर है। ठीक है, तो इसका ऊंचाई हो जाएगा छः, तो देखिए दो दूना चार और छः दूना बारह, यह हो जाएगा बारह मीटर। ठीक, तो पहले चार सेकेंड में यह कार कितना दूरी तय करेगा, लगभग बारह किलोमीटर तय करेगा। ठीक, और छायांकित क्षेत्र दर्शाना है तो हमने दर्शा दिया। ठीक है, हल हो गया इसका, इस प्रश्न का। अगला प्रश्न बी में कह रहा है कि ग्राफ का कौन सा भाग कार की एक समान गति को दर्शाता है। ठीक है, तो देखिए एक समान गति का मतलब क्या कि गति जो है वह उसका स्पीड हमेशा एक ही बना रहे। तो देखिए यह ग्रा, ग्राफ यहाँ से उठ रहा है और यहाँ से देखिए यहाँ पर आ रहा है लगभग, यहाँ से इसका जो गति है वह न बढ़ रहा है ना घट रहा है। देखिए एक ही रेखा पर सीधा सीधा चलते जा रहा है यहाँ से लेकर यहाँ तक। ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक ही रेखा पर यह गति कर रहा है। ठीक, यानी इसका गति कितना है, यह लगभग साढ़े छः के आसपास, सात के आसपास इसका गति है, सात मीटर प्रति सेकंड के आसपास इसका गति है। कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी छः सेकेंड से आठ सेकेंड के बीच इसका गति एक समान गति है। तो अगर आप इस बिंदु को ए मान ले और इस बिंदु को बी मान ले तो आप इसके उत्तर में लिख सकते हैं बी, बी में कि ग्राफ का कौन सा भाग कार की एक समान गति को दर्शाता है। तो ग्राफ में ए बी क्या कर रहा है, एक समान गति को दर्शा रहा है। ठीक है, आशा आपको समझ में आ गया होगा। हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अब देखिए अगला प्रश्न है नौ नंबर, इसमें पूछ कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी अवस्थाएँ संभव है तथा प्रत्येक के लिए एक उदाहरण दे। ठीक है, पहला उदाहरण क्या है कि कोई वस्तु जिसका त्वरण नियत हो परंतु वेग शून्य हो। ठीक है, तो देखिए आप ऐसा उदाहरण सोचिए जिसका त्वरण क्या हो, नियत हो, एक समान त्वरण हो और उसका वेग क्या हो, शून्य हो, यानी अंतिम वेग जहाँ पे वह खत्म हो वह क्या हो, शून्य हो। तो देखिए अगर आप किसी वस्तु को ऊपर फेंकते हैं, तो जब आप किसी वस्तु को ऊपर फेंकते हैं तो उसका त्वरण नियत होता है, लेकिन वह ऊपर किसी एक बिंदु पर जाके उसका वेग, अंतिम वेग क्या हो जाता है, शून्य होता हो जाता है। ठीक ठीक उसी के बाद वह वस्तु क्या होता है, नीचे गिरने लगता है। तो कहने का मतलब है कि जब आप किसी वस्तु को जोर से ऊपर फेंकते हैं तो उसका त्वरण क्या होता है, नियम, नियम, नि-, नियत होता है। कहने का मतलब ग्रेविटेशन, जो पृथ्वी जो अपनी ओर खींचती है उसको नियत त्वरण से खींचती रहती है उस गेंद को, और खींचते खींचते एक समय ऐसा आता है कि वह गेंद ऊपर जाकर उसका वेग क्या हो जाता है, शून्य होता है। ठीक, उसके बाद वह नीचे गिरने लगती है। तो किसी वस्तु को ऊपर फेंकने वाला जो उदाहरण है वह इसको फॉलो कर रहा है। ठीक है, बी लाइन में देखिए क्या कह रहा है कि कोई वस्तु किसी निश्चित दिशा में गति कर रही है, कर रही हो तथा त्वरण उसके लंबवत हो। तो देखिए इसके उत्तर में होगा वृत्तीय गति। जब कोई वस्तु वृत्तीय पथ पर गति करता है, ठीक है, तो त्वरण जो होता है उसके लंबवत होता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप कोई गेंद लेके धागा में लटका के ऐसे ऐसे गोल गोल घुमा रहे हैं, तो इस गेंद का जो गति का दिशा होगा वह इस तरफ होगा, लेकिन इसका त्वरण जो होगा वह इस तरफ होगा, यानी इस लड़का के हाथ में होगा। तो ठीक इसके दिशा का क्या होता है, यह लंबवत होता है। ठीक है, तो आशा है आपको नौ नंबर प्रश्न समझ में आ गया होगा। पहला में क्या होगा, किसी वस्तु को ऊपर फेंकने पर, और दूसरा में क्या होगा, जब कोई वस्तु वृत्तीय पथ पर गति कर रहा हो। ठीक है, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। देखिए अगला प्रश्न जो है वह क्या कह रहा है दस नंबर में कि एक कृत्रिम उपग्रह बयालीस हज़ार दो सौ पचास किलोमीटर त्रिज्या की वृत्ताकार कक्षा में घूम रहा है। यदि वह चौबीस घंटे में पृथ्वी की परिक्रमा करता है तो उसकी चाल का परिकलन कीजिए। आपको उसका चाल ज्ञात करना है। देखिए कैसे ज्ञात होगा। देखिए सबसे पहले इस दस नंबर प्रश्न को आप समझिए कि एक कोई पृथ्वी है, ठीक, और इसके चारों ओर एक उपग्रह क्या है और घूम रहा है, वृत्तीय पथ पर घूम रहा है, ठीक। एक परिक्रमा करने में लगा समय कितना है, चौबीस घंटा। यह उपग्रह एक परिक्रमा कर रहा है तो कितना समय ले रहा है, चौबीस घंटा। पथ का जो त्रिज्या है वह बयालीस हज़ार दो सौ पचास किलोमीटर है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक का दूरी कितना है, बयालीस हज़ार दो सौ पचास किलोमीटर, ठीक। तो हम क्या करेंगे, पथ की परिधि यानी दूरी निकाल लेंगे। इस उपग्रह द्वारा यहाँ से पूरे गोल एक चक्कर लगाने में कितना दूरी तय करेगा, तो ये हम परिधि द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर. तो ध्यान से देखिए, टू पाई आर जो है ये टू का टू पाई बाईस बटा सात आर हो जाएगा बयालीस हज़ार दो सौ पचास किलोमीटर। जब आप इसको गुना करेंगे तो यह हो जाएगा अठारह लाख उनसठ हज़ार बटा सात है तो सात हो जाएगा। जब आप इसको सात से भाग देंगे तो यह हो जाएगा कितना, दो लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ इकहत्तर दशमलव चार किलोमीटर, ठीक है। तो यह जो उपग्रह है एक चक्कर लगाने में कितना दूरी लगाएगा, ये दो लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ इकहत्तर किलोमीटर, और एक चक्कर लगाने में कुल समय कितना है, तो चौबीस घंटा, ठीक है। तो आप इसका चाल निकाल सकते हैं। तो देखिए चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। दूरी कितना है, इतना है, इतना लिख दिए। समय कितना है, चौबीस घंटा, तो चौबीस घंटा लिख दिए। तो यह कितना हो जाएगा, ग्यारह हज़ार पैंसठ दशमलव चार किलोमीटर प्रति घंटा आपका इस उपग्रह का स्पीड आंसर हो गया, ठीक है। अब देखिए आपके पास ये, ये इसका जो उत्तर है, उत्तर में इतना नहीं है, ठीक है। उत्तर में जो आंसर है वह किलोमीटर प्रति सेकेंड में है, तो प्रति सेकेंड में भी आप इसको बदल सकते हैं। कैसे, तो देखिए चाल बराबर इतना, ये दूरी बटा समय होगा, दूरी इतना ही है, हम समय को क्या करते हैं, चौबीस घंटा को सेकेंड में बदल देते हैं। तो चौबीस घंटा में साठ से गुना करेंगे तो मिनट में बदलेगा, फिर साठ से गुना कर देंगे तो सेकेंड में बदल जाएगा। तो जब आप इसको गुना करेंगे तो यह हो जाएगा छियासी हज़ार चार सौ सेकेंड, ठीक। अब जब इसको किलोमीटर में इतना से भाग देंगे तो आपको आ जाएगा तीन दशमलव जीरो सात किलोमीटर प्रति सेकेंड आंसर, ठीक है। आशा आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए इस तरह से आपने प्रश्न संख्या दस को भी हल कर लिया और इसके साथ आपका अभ्यास प्रश्नावली भी ख़त्म हो गया, ठीक है। और इस तरह तीनों भाग के वीडियो में आपने इस अध्याय गति यानी Motion को आपने अच्छे से समझ लिया, सभी बिंदुओं को स्पष्ट रूप में समझ के आपने इसके अभ्यास प्रश्नों को भी हल कर लिया। तो यह अध्याय आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, ये सब करना नहीं भूलें। Thank you.